दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हम अपने मोबाइल नंबर को Call Forwarding kaise kare. गाइस ये बिल्कुल न्यू ट्रिक है, ना आपको कोई सेटिंग करनी होगी, बस एक कोड की मदद से कॉल फॉरवर्ड करना सीखेंगे। और गाइस साथ में हम लोग ये भी जानेंगे कि अगर कॉल फॉरवर्डिंग हो गया तो उसे अनलॉक कैसे कर सकते हैं। शुरू करने से पहले आप लोगों को ये कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर वो आने वाली नॉलेजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। कॉल फॉरवर्डिंग करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाना आपके अपने मोबाइल के डायलर पे। डायलर पे आने के बाद गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल रहा है। उसके बाद गाइस यहाँ पे आपको जो है डायल करना है, ठीक है, कि स्टार स्टार डबल स्टार, उसके बाद जो है टू वन फिर से स्टार। उसके बाद गाइस जिस नंबर पे आप कॉल फॉरवर्ड करना चाहते हो उस नंबर को आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे मैं अपना कोई नंबर ले लेता हूँ, ठीक है गाइस, वो नंबर जो है मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद गाइस क्या करना है कि उसके बाद लास्ट में जो है आपको हैश क्लिक करना है, ठीक है। याद रहे गाइस नंबर आप लोग नोट कर लो, डबल स्टार टू वन स्टार, जो नंबर पे आप कॉल फॉरवर्डिंग करना चाहते हो वो नंबर, उसके बाद हैश, उसके बाद जो आपको डायल पर क्लिक कर देना। डायल पर जैसे क्लिक करोगे गाइस ये जो है कोड जो है आ, ये जो कॉल फॉरवर्डिंग हो जाएगी उस नंबर पे, ठीक है। उस नंबर पे जो है ये कॉल फॉरवर्डिंग हो जाएगी। देख सकते हो गाइस यहाँ पे लिखा आ रहा है कि call forwarding registration was successfully, आप देख सकते हो गाइस। उसके बाद गाइस यहाँ पे देख सकते हो call forwarding registration was successfully हो गया है। उसके बाद गाइस कि आप अगर चाहते हो कि इसको अनलॉक करना, उसके लिए भी एक कोड है गाइस। आपको क्या कोड डालना है कि सिंपल गाइस कि आपको डबल हैश, उसके बाद टू वन फिर से हैश, डबल हैश टू वन फिर से हैश, उसके बाद जो फिर से आपको डायलर पे क्लिक कर देना है। डायलर पे जैसे क्लिक करोगे गाइस ये जो है कॉल फॉरवर्डिंग वो जो है अनलॉक हो जाएगा। उसके बाद गाइस आप देख सकते हो call forwarding eraser was successfully आ गया है। तो गाइस इस तरह से जो है आप जो है कॉल फॉरवर्ड भी कर सकते हो, उसको जो है अनलॉक भी कर सकते हो। I hope कि दोस्तों आप लोग जो है कॉल फॉरवर्डिंग करने के लिए भी सीख लिए हैं, उसके बाद जो है अनलॉक भी उसे करने के लिए सीख लिए होंगे। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना। दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।